प्रवाजा अंदर से बंद हो जाता है वो भी अपने आफी आपके घर के भीतर आफी का नाम बार बार सुनाई दे रहा हो वो भी बार बार दिन हो चाहे रात या बात एक व्यक्ति के होस उडाने के लिए काफी है उतो पर बहुत से लोग यकीन नहीं रखते हैं लेकिन आज क कि इस बीडियो में मैं एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहा हूँ जिसे सुनके आपके भी रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे और हो सकता है कि आप अपना पैंट गीला कर दो तो इससे पहले फाटाफट चैनल को सस्क्राइब और कान में हेड़फोन लगा लो भूतों के वजू लिटा के टैकसस में रहने वाले एक व्यक्ति ने दावा किया कि एक भूत कई सालों से उनका पीछा कर रहा है निक समर्स ने दावा किया कि भूतों ने इन्हें तीन बार मौत के करीब से वापस लेके आ चुके हैं कई बारी इन पर जानलेवा हमला भी किया गया निक समर्स इसने ये बताया कि भूत उन्हें बहुत परिसान करते हैं, पूरे घर का महौल डरावना हुआ पड़ा है, जैसे ही रात होती है, इन्हें अजीबो गरीब आवाजे सुनाई देने लगती है, और एक हपते में लगबग तीन से चार बार ये भूत निक्समर्ज का नाम पुका दरी हुई है, दोस्तो जरा सोचो, आप कोई चीज कहीं पर रख देते हो, और दुबारा उस चीज को वहीं पर खोजने जाते हो, तो वो चीज आपको वहाँ पर नहीं मिलता है, आपने कई बार उस चीज को खोजा होता है, जहां पर आप उस चीज को रखे होते हैं, पर आ अफिशली सभी डर जाएंगे तो दोस्तो निक की पतनी घर के होने वाले अंदेखी गतिवितियों से काफी डरी हुई है इनके घर में चीजे अक्सर गायव हो जाती है और फिर से उसी जगह पे मिलती है जहां पर उन्हें कई बारी ढूंडा जा चुका है यहां तक यह भूत इनके पीछे 4 साल से बढ़ा है यह गोष्ट 2019 से ही इनका पीछा कर रहा है निक का कहना है कि 2019 से यह भूत इनका पीछा कर रहा है और निक ने अपने घर में लगे हुए CCTV कैमरे की फोटेज भी सोसल मेडिया पे पोश्ट की है जिसमें भूत की अंदेखी गतिविदिया आप देख सकते हैं वीडियो में देखा जा सकता है कि एक समान दूसरे स्थान पे पहुंच जाता है और पंखा भी अपने आप ही अचानक से चलने लगता है और अपने आप ही बंद भी हो जाता है अगर यह भूत किसी भारतिय लड़के के हाथ में लग जाए तो वो भारतिय लड़का इनको बांध कर अपना गुलाम बना लेगा आप सोच रहे होंगे क्यों? तो दोस्तों, देखनी रहे हो यह भूत अपने आप भी पंका चालू कर देता है बिना बिजली के, बिना बटन आउन किये हुए तो होई नहीं से बिजली की वच्चत निक कहते हैं कि घर में यह भूत हपते में लगबग तीन से चार बार इनका नाम पुकार लेता है इनके बेडरूम का दरवाजा अंदर से अपने आप ही बंद हो जाता है या बो 2019 से इनका पीछा कर रहा है दोस्तो ऐसा नहीं कि इन्होंने किसी से चेक अप नहीं करवाया या फिर किसी विसे सग्य से नहीं मिले बलकि नीक ने कई विसे सग्यों से संपर करने की कोशिस की उन्होंने किया भी और अपनी परसानी भी बताई पर कोई भी इनकी समस्या का समधान नहीं कर सका तो दोस्तों आगे राम भरो से आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में अगर यहां तक आई गए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब कर दें तक ऐसे ही राम वीडियो आप सबसे पहले देख पाएं धन्यवाद